मंटला जिले के निवास थाना अंतरगत लगे हुए कुछ ग्रामूं के बीच सुनसान रास्ते पर जंगली सुवरों ने हमला कर चार लोगों को खायल कर दिया कहका घुलगोल पोड़ी के निवास मार्ग के बीच लगे जंगल में जंगली सुवरों ने आतंक मचा रखा है जिसके बाद जंगली सुवरों के हमले के कारण आसपास के ग्रामिनों में भी भाय का माहौल उत्पन हो गया है सुमफार को मिली जानकारी के अनुसार चार लोगों के उपर जंगली सुवरों ने हमला कर दिया जिसके बाद उन्हें आनल फारन में सामुदा एक स्वास्त केंद्र ले जाया गया और इसकी सूशना वन विभाग को दी गई वहीं सूशना मिलने के बाद वन विभाग की टीम भी अलर्ड हो गई जिसके बाद निवास वन विभाग कमला आजपूरे दलबल के साथ पहुँचा तब उन्हें एक जंगली सुवर रोड के किनारे नस्दी काता दिखा फिर वनकर्मियों ने जंगली सुवर को खदेड कर भ जंगली सुवर उसे पनहा समझ कर वहीं ढहर जाते हैं भोजनवा पानी की तलाश में गाउं की ओर आते हैं उस दोरान जो सामने आ जाए उस पर हमला कर देते हैं गोड़ तलब है कि शेत्र के गाउं में धान की फसल बोई जाती है हरी भरी जगाहों पर गर्मी का एहसास कम होता है इसलिए जंगली सुवरों का डेरा रहता है टाइम एट मेध्य प्रदेश के लिए निवास से देवेंदर चौधरी की रपोर्ट